तो हाँ जी, एक मिनट। हेलो जी सर, जी ठीक है सर, मैं कल आती हूँ डेटा लेने। Thank you so much. तो भाई मुझे तो मेरा डेटा मिल गया bdm के project के लिए, आपको मिला क्या? अगर मिला तो चलो शुरू करते हैं। हेलो नमस्ते, my name is Anjali Panchal and I am a student of IITMBS just like you. So today we'll be talking about BDM project. So BDM का project एक इंडिपेंडेंट रिसर्च project है जिसमें आपको बिजनेस से डेटा लेना है, उसी डेटा को एनालाइज करना है और तीन पार्ट्स में डॉक्यूमेंटेशन करके उसकी सबमिशन करनी है। So let's start from the scratch.
So BDM के पोर्टल पे लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देने वाला है, जहाँ पे टाइमलाइन सेक्शन में आपको इंट्रोडक्शन का पूरा डॉक्यूमेंट दिया हुआ है। अगर हम डॉक्यूमेंट को थोड़ा स्क्रॉल करें और ध्यान से देखें तो हमें चार फेजेस दिए हुए हैं सबमिशन के, लेकिन इन चार फेजेस से पहले भी दो स्टेप्स ऐसे हैं जो इन चारों का बेस डिसाइड करेंगे। तो आइए वहाँ से शुरू करते हैं। Step number one, finding the right data. तो आपको डेटा एक ऐसे बिजनेस से लेना है जो या तो ऑर्गेनाइज सेक्टर में हो या अनऑर्गेनाइज सेक्टर में हो। ऑर्गेनाइज सेक्टर में वो बिजनेस आते हैं जो गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड है, वहीं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वो बिजनेसेस आते हैं जो गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड नहीं है। ऑर्गेनाइज सेक्टर में आपकी big IT companies, manufacturing industries, ऐसे सब बिजनेस आ गए, और अनऑर्गेनाइज्ड में आपके आसपास किराना shops, laundry services, vegetable vendors, छोटे छोटे रेस्टोरेंट्स, ऐसे सब चीज़ें आ गई। सो ऑर्गेनाइज सेक्टर से डेटा लेने की एक एडवांटेज है, आपको जो डेटा है वो ऑलरेडी डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में मिलेगा, होगा वो थोड़ा स्कैटर्ड, लेकिन आप उसे क्लीन करके अपने यूज़ के लायक बना सकते हैं। वहीं अनऑर्गेनाइज सेक्टर की एक जो चीज़ होगी वो ये होगी कि आपको जो डेटा है वो बहुत ही रफ और बहुत ही स्कैटर्ड फॉर्म में मिलने वाला है, या फिर वर्बल भी हो सकता है वो data depending upon the business you choose. Suppose आप वेजिटेबल वेंडर के पास जा रहे हो तो वो तो अपना डेटा पूरा लिख के नहीं रखेगा ना, या शीट्स में एंट्री नहीं करेगा। But what you can do is, अगर आप छोटे बिजनेस के साथ जाते हो तो आप रोज़ उन्हें विजिट कर सकते हो, आप देख सकते हो कि एक महीना या दो महीना या वटेवर जितना टाइम आपको चाहिए उसमें उनकी क्या इनपुट है, यानी क्या परचेजेज है एंड उसका क्या आउटपुट निकल रहा है, यानी क्या उनकी सेल्स जा रही है। तो बेसिकली ये आपको एक तरह से सेल्स और परचेज का डेटा मिल गया है। इस पे आप काम करना शुरू करिए। और इसी के साथ आया step number two, finding the problem. तो एक टिप जो प्रॉब्लम फाइंडिंग के लिए है वो मैं देना चाहूँगी कि आपको ऐसी प्रॉब्लम निकालनी है जो आप डेटा के थ्रू दिखा पाओ। अगर आप डेटा के थ्रू प्रॉब्लम ही नहीं दिखा पाओगे तो उसका सॉल्यूशन देने का क्या फ़ायदा।
सो प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन के लिए आई वुड सजेस्ट आप लेक्चर्स देखिए वीक नंबर फाइव टू ट्वेल्व के। वीक फाइव एंड सिक्स में एक ई कॉमर्स कंपनी जिसका नाम है फैबमार्ट, वीक सेवन एंड एट में एक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री जिसका नाम है एस गियर्स, वीक नाइन में एक टेक एंटरप्राइज एंड वीक टेन और इलेवन में फाइनेंस इंडस्ट्री जिसका नाम है फिनटेक एंड पेमेंट इंडस्ट्री जो है पेबडी। इन सब के बारे में आपको इंट्रोडक्शन मिलेगा, वो काम कैसे कर रहे हैं, ये बिजनेसेस रन कैसे कर रहे हैं, इन्हें क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ये सब आपको जब पता लगेगा तो एक आपका अलग ही पीओवी बन जाएगा, जिससे आपको पता लगेगा कि एक बिजनेस में क्या प्रॉब्लम आ रही है और उससे आपकी प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन बहुत ईजी हो जाएगी। जब आप ये सब देख के वीक ट्वेल्व में जाओगे तो वीक ट्वेल्व में आपको पता लगेगा how does a business operate, how are they manage and उनका डेटा प्रोसेस और मैनेज कैसे होता है यूजिंग spreadsheets. और इन्हीं सब का यूज़ करके हम आगे अपने डॉक्यूमेंटेशन में हेल्प लेंगे। डॉक्यूमेंटेशन का स्टेप नंबर वन इज प्रपोजल। तो हम अपने project के पोर्टल पे आके जब देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट सेक्शन दिखेगा। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स देखने को मिलेंगे। जब आप नीचे थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा प्रपोजल का फॉर्मेट, एक डॉक फॉर्म में और एक पीडीएफ फॉर्म में। प्रपोजल का फॉर्मेट कुछ ऐसा रहने वाला है। First page will be the title page, second page will be the declaration statement page, जहाँ पे आप ये बताओगे कि आप किस कंपनी के साथ काम कर रहे हो, आपका क्या टाइटल है project का और आप जो डेटा यूज़ कर रहे हो वो जेन्युइन डेटा है। The third part is executive summary, जो आपको 200 वर्ड्स में लिखनी है। इसमें आप बेसिकली तीन पैराग्राफ रखोगे। फर्स्ट पैराग्राफ में आपकी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में दो या तीन लाइन्स आएंगी मैक्सिमम। सेकंड पैराग्राफ में आप बताओगे कि आपकी क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं एंड थर्ड पैराग्राफ में आप बताओगे कि आपकी जो सॉल्यूशन के लिए पॉसिबल अप्रोच है वो क्या है। नेक्स्ट इज ऑर्गेनाइजेशन का बैकग्राउंड, ये आप लिखोगे 150 वर्ड्स में। सो इसमें आप बताओगे कि जिस बिजनेस के साथ आप काम कर रहे हो उसकी लोकेशन क्या है, उस बिजनेस का टाइप क्या है, वो कौन से सेक्टर में रन कर रहा है, वो स्मॉल स्केल बिजनेस है या लार्ज स्केल बिजनेस है, उसका ओनर कौन है, उसकी स्टार्टिंग कब हुई थी और किसने की थी, उसमें कितनी लेबर है, एटसेट्रा एटसेट्रा। इसके बाद बारी आई प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स की। तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट आपको ज़्यादा नहीं लिखनी, 50 टू 75 वर्ड्स में लिखना है। प्रॉब्लम स्टेटमेंट बेयर मिनिमम आप दो लिख सकते हो, अदरवाइज अगर आप तीन लिखोगे तो वो एक ऑप्टिमल नंबर है। इसके बाद बैकग्राउंड ऑफ द प्रॉब्लम जो 200 वर्ड्स में लिखना है, इसमें बेसिकली जो आपने ऊपर प्रॉब्लम्स लिखी हैं उन प्रॉब्लम्स को एक्सप्लेन करना है, वो आपने आइडेंटिफाई कैसे की वो लिखना है, उनके क्या-क्या कॉजेज़ हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल जो भी कॉजेज़ हैं वो सब लिखने हैं।
Then comes problem solving approach. इसकी वर्ड लिमिट है 400 वर्ड्स और इसमें आप लिखने वाले हो कि आपने जो डेटा कलेक्ट किया है वो क्यों किया है, उसकी जस्टिफिकेशन, आप उस डेटा को एनालाइज करने के लिए क्या-क्या टूल्स यूज़ करने वाले हो उसकी जस्टिफिकेशन, और उसके लिए क्या-क्या मेथड्स यूज़ करने वाले हो उसकी जस्टिफिकेशन। बेसिकली इसमें आपको अपनी अप्रोच बतानी है कि जो आपका डेटा है उसे लेके जो आप एनालिसिस कर रहे हो उसकी आपकी क्या अप्रोच रहने वाली है। Then comes expected timeline. इसके दो पार्ट रहने वाले हैं। Number one is work breakdown structure, W B S. ये बेसिकली एक पिरामिड चार्ट है जहाँ पे आप बताते हो कि आपका जो काम है उसको आप कैसे ब्रेक डाउन कर रहे हो। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं डब्ल्यू बी एस चार्ट के, जिनकी टेम्पलेट आपको कैनवा पे बहुत ईजिली मिल जाएगी। इसके बाद second thing is Gantt chart. ये बेसिकली आपका एक्सपेक्टेड टाइमलाइन चार्ट होगा। इसकी भी आपको टेम्पलेट कैनवा पे बहुत ईजिली मिल जाएगी। और ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं गैंट चार्ट के, कुछ ऐसा सा आपका गैंट चार्ट दिखने वाला है। इसके बाद आया आपका एक्सपेक्टेड आउटकम, जो आपको ब्रीफली एक्सप्लेन करना है 150 टू 200 वर्ड्स में। इसमें बेसिकली आपको लिखना है कि जो आपने प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई करी है उनके क्या पोटेंशियल सॉल्यूशंस हो सकते हैं, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो कि क्या आपको उससे सॉल्यूशन मिलेगा। So this is the proposal. Proposal के बाद बारी आई मिड टर्म की। तो मिड टर्म के लिए अपने project पोर्टल पे जाके टाइमलाइन सेक्शन में नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमें दिखेगा मिड टर्म सबमिशन की rubrics. So mid term submission basically 8 से 10 पेज का रहने वाला है। इसकी इवेल्युएशन वैसे तो 100 मार्क्स से होगी, बट फाइनल स्कोर में इसका कंट्रीब्यूशन होगा 20%। इसमें आपका बेसिकली क्या-क्या रहने वाला है 8 से 10 पेजेस में। First page will be obviously the title page. Second page पे आपकी रहेगी एग्जीक्यूटिव समरी जो 200 वर्ड्स की होगी। थर्ड पार्ट होगा प्रूफ ऑफ ओरिजिनलिटी, जिसमें तीन चीज़ें आपको सबमिट करनी है। Number 1 is letter from organisation, यानी जिस भी बिजनेस के साथ आप काम कर रहे हो उनके तरफ से एक लेटर कि जो भी उनका आप डेटा यूज़ कर रहे हो उससे उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप उनका डेटा यूज़ कर रहे हो तो। देन उसमें होना चाहिए उनका लेटर हेड, देन स्टैम्प और साइन ओनर के। सेकंड चीज़ है ऑर्गेनाइजेशन की इमेजेस, ये मैक्सिमम आप 3 अटैच कर सकते हो। उसके बाद third thing is video with the owner, ये आप 3 से 8 मिनट की रख सकते हो, ये ऑप्टिमल टाइम है।
Next is meta data. Meta data में आपको बेसिकली ओवरव्यू देना है कि आपका क्या डेटा है, वो आपने कितने टाइम का डेटा लिया है, किस टाइप का डेटा लिया है। सपोज आपने सेल्स का लिया तो आप बताओ कि सेल्स का है, परचेज का लिया तो बताओ परचेज का है, या स्क्रैप का है तो स्क्रैप का बताओ, जो भी। उसके बाद आपको करना है कॉलम डिस्क्रिप्शन, यानी जो भी आपका फाइनल डेटा है जिस पे आप काम करने वाले हो उसके कॉलम्स को डिस्क्राइब करो। सपोज एक कॉलम है, कॉलम ए इज डेट, तो आप बताओ कि ये वो डेट्स हैं जिस जिस पे इनका सेल्स हुआ है बिजनेस का। फिर सपोज आपका प्रोडक्ट का नाम है तो आप बताओ कि उस पर्टिकुलर डेट पे ये उनका सामान बिका है। देन ऐसे ही सारे आप कॉलम्स को डिस्क्राइब करो। उसके बाद आया डिस्क्रिप्टिव स्टैट्स। डिस्क्रिप्टिव स्टैट्स में आपको बेसिकली अपना डेटा डिस्क्राइब करना है, ये आप बहुत ईजिली कर सकते हो क्योंकि बेसिकली हमारा डेटा न्यूमेरिक फॉर्म में ही रहने वाला है। तो आप अपने डेटा को कोलैब में लोड करो और उसके बाद डेटा डॉट डिस्क्राइब कर दो, तो जो भी इसका रिजल्ट आएगा जो टेबल फॉर्म में आएगी उसे आप अपने वर्ड्स में डिस्क्राइब कर दो, and this is basically descriptive stats. इसके बाद आपको लिखना है detailed explanation of analysis process. इसमें आप क्या लिखोगे? इसमें आप लिखोगे कि जो भी आप एनालिसिस कर रहे हो उसकी क्या प्रोसेस रहने वाली है। बेसिकली इसमें आपका आएगा कि जो भी आपको रो फॉर्म में डेटा मिला था उससे आपने कैसे उसे शीट्स में लिया, उसके बाद कैसे आपने उसकी क्लीनिंग करी, फिर कैसे उस-, आपने उसकी एनालिसिस स्टार्ट करी। इसमें जो आप एनालिसिस लिखने वाले हो वो आप सारे एनालिसिस मत लिख देना क्योंकि आपको फाइनल्स में ट्वेंटी पेजेस भरने हैं एनालिसिस से। इसमें आप आई वुड सजेस्ट कि अपनी एनालिसिस का बीस से तीस परसेंट पार्ट ही रखो, उसके बाद जो एनालिसिस है वो आप फाइनल में करना। इसके बाद बारी आई रिजल्ट्स एंड फाइंडिंग्स की। इसमें आएंगे आपके सारे ग्राफ्स, जो भी पिक्चर्स होंगी, टेबल्स होंगी, वो सब। और इसमें आपको क्या करना है, रिजल्ट्स एंड फाइंडिंग्स में आपको एक्सप्लेन करना है कि आपको ग्राफ से जो भी ट्रेंड्स मिल रहे हैं उनका क्या रीज़न हो सकता है या वो ट्रेंड क्यों बन रहे हैं। So this is all about the mid term submissions. Coming to the final submission, तो मिड टर्म के नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमें मिलेगी फाइनल सबमिशन की rubrics. So final submission would be eighteen to twenty pages long. इसकी इवेल्युएशन होने वाली है हंड्रेड मार्क्स से और फाइनल्स में इसका कंट्रीब्यूशन होने वाला है फोर्टी परसेंट। सो उन एटीन टू ट्वेंटी पेजेस में first page would be obviously the title page. Second thing you would write is executive summary, जो कि आप टू हंड्रेड वर्ड्स में लिखने वाले हो। Third thing is detailed explanation of analysis. इसमें बेसिकली आपको लिखना है जो भी आप एनालिसिस कर रहे हो उसका क्या रीज़न है, उसने आपको प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझने के लिए कितना हेल्प किया, कैसे हेल्प किया, जो भी आप पिवट टेबल बनाने वाले हो और जो भी आप एनालिसिस के स्टेप्स लिखने वाले हो वो सब।
Next is results and findings. इसमें आप लिखने वाले हो अपना सारा ग्राफ्स, उनसे आपको क्या-क्या रिजल्ट्स मिले, आपको ट्रेंड्स क्या-क्या मिले और उनका क्या रीज़न था। सेम वैसे ही जैसे हमने मिड टर्म में लिखा था। एंड फाइनल सबमिशन में एक बात जो ध्यान रखने वाली है वो टेन मार्क्स है presentation and legibility of the report के। सो दस मार्क्स अगर आप अच्छे से रिपोर्ट बनाओगे तो आपको यहीं से दस मार्क्स मिल रहे हैं। और जब हम प्रेजेंटेशन की बात कर ही रहे हैं सो बाकी पॉइंट्स भी देख लेते हैं एक बार प्रेजेंटेशन के। एक चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है, फ़ॉन्ट आपको रखनी है टाइम्स न्यू रोमन, उसका size twelve, line spacing one point five with left and right justification, and mind it, don't mix active and passive voice. Page number हर एक पेज के बॉटम में होना चाहिए, फिगर नंबर, टेबल नंबर हर एक फिगर और हर एक टेबल के लिए होना चाहिए। And please avoid using unnecessary figures and graphs. ये नहीं है कि आप कोई भी ग्राफ बनाओ और बस पेजेस भर दो, उसका कुछ मतलब होना चाहिए, उससे कुछ रिजल्ट निकलना चाहिए। एक चीज़ जिससे आपको बचना चाहिए इज डेस्क रिजेक्शन, और उसका जो मेन रीज़न है that is the absence of declaration statement during proposal. अगर आपके प्रपोजल में डिक्लेरेशन स्टेटमेंट का आपने पेज नहीं लगाया, सो माइंड इट, आपका प्रपोजल डेस्क रिजेक्टेड है। एक बोनस टिप, जो एग्जीक्यूटिव समरी है उसको आप सबसे लास्ट में लिखिए। एग्जीक्यूटिव समरी के लिए जगह छोड़ दो, उसके बाद जो जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो आप पूरी लिख लीजिए। फिर जो आपका पूरा डॉक्यूमेंट है उसे उठा के जीपीटी को दे दो और उसे बोल दो कि वो समराइज करके दे दे इन 200 वर्ड्स या जो भी वर्ड लिमिट है। अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप समरी खुद भी लिख सकते हैं। ऐसा करने के बाद आप अपने सेंटेंसेस को रीफ्रेज करा सकते हैं क्विल बोर्ड पे। क्विल बोर्ड का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। इसके बाद सपोज आपने सारे सबमिशन अच्छे से कर लिए और सारे सबमिशन आपके एक्सेप्ट भी हो गए, तो इसके बाद बारी आई आपकी वाइवा वॉइस की। दैट इज आपको अपना जो project है वो आपको एक एक्सटर्नल इनविजिलेटर के सामने प्रेजेंट करना है इन पीपीटी फॉर्म। सो उस पीपीटी की मैक्सिमम दस स्लाइड्स हो सकती हैं जिसकी हंड्रेड में से इवैल्यूएशन होगी, बट उसे स्केल डाउन करेंगे ट्वेंटी परसेंट में, यानी जो टोटल स्कोर है उसमें उसका कंट्रीब्यूशन ट्वेंटी परसेंट रहने वाला है। इसमें आपको फिफ्टी आउट ऑफ हंड्रेड लेके आना कंपलसरी है टू पास द project. इसमें आपको तीनों डॉक्यूमेंट्स की आपको समरी लिखनी है, आपके इमेजेस, आपके ग्राफ्स, जो भी आपके एक्सप्लेनेशंस थे, रीज़न थे, वो सब मेंशन करने हैं सिर्फ दस स्लाइड्स में। So first slide should be the title slide कि आपका project का टाइटल क्या है। Second slide is the background of organisation. Third slide are the problems faced.
Fourth to eighth slide can be the analysis and graphs and nine and tenth slide can be the solution and practical implication. तो ऐसे करके अगर आप अपनी पीपीटी बनाओगे सो दस पेजेस में आपका काम भी हो जाएगा और आपकी पीपीटी अच्छी भी हो जाएगी। सो, ये तो एक तरीका है bdm का project करने का। इस बार से हमारे पास चॉइस है, हम दूसरी तरीके से भी कर सकते हैं project, और वो क्या है? वो है ऑनलाइन डेटा उठा के। सो, आप क्या कर सकते हो, आप कैगल, गिटहब या किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से जहाँ से आपको डेटा मिल रहा है वहाँ से आप डेटा उठाओ, उस डेटा को एनालाइज करो सेम वही जो हम पहले कर रहे थे ओरिजिनल वाले तरीके में, बट इसमें आपको सिर्फ दो ही सबमिशंस करनी है, एक है आपके project के प्रपोजल की और दूसरी आपकी फाइनल की। project का प्रपोजल रहने वाला है वही सेम चार से पाँच पेजेस का और फाइनल सबमिशन रहने वाली है अट्ठारह से बीस पेजेस की। इसमें भी एटलीस्ट दो प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स होनी चाहिए, बट अगर आप तीन लिखोगे so that would be better. इसमें आपको कोई मार्क्स नहीं मिलने वाले, इसमें सिर्फ आपका या तो एक्सेप्टेड आएगा या रिजेक्टेड आएगा। But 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 the main catch is इसमें जो आपको मैक्सिमम ग्रेड मिलने वाले हैं दैट वुड बी डी और ई। आई डोंट थिंक सो इतनी मेहनत करने के बाद डी और ई वर्थ इट है। सो आई वुड सजेस्ट कि आप इतनी मेहनत कर ही रहे हो, सो आप थोड़ी मेहनत कर लो, आप डेटा एक्चुअली उठाओ, जेन्युइन डेटा उठाओ, उस पर एनालिसिस करो, क्योंकि एनालिसिस पार्ट तो सेम रहने वाला है दोनों का, सिर्फ एक मिड टर्म की एब्सेंस है इसमें, एंड फिर उसके अगेंस्ट में आपको ग्रेड्स भी तो लूज़ करने पड़ रहे हैं। Maximum D, I don't think so ये जस्टिफाई करेगा आप कितनी मेहनत को। सो, इसीलिए आप पहले वाले तरीके के साथ ही जाओ, ये मेरा सजेशन है। बाकी इट्स अप टू यू, अगर आपको सिर्फ project करने के लिए करना है तो आप ये भी कर सकते हो। So I guess that's it for BDM का project, and if you want आप किसी और project पे वीडियो चाहते हैं मैं बनाऊं, सो आप मुझे नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। And thank you for watching.